नमस्कार दोस्तों, मई का जो महीना था वह मेष राशि के लिए कुछ ठीक नहीं था। मतलब आपने बहुत ज़्यादा काम किया था, आपके बहुत ज़्यादा ट्रैवलिंग भी हुई थी, आपने अपने तरीके से बहुत ज़्यादा मेहनत की थी, लेकिन उसके जो नतीजे थे जैसा आप चाहते हो उस प्रकार से नहीं मिले थे, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन आपने देखा होगा। उसी प्रकार आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें यार आपने जो रिश्तेदारी है वो भी ठीक नहीं थी, प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन चल रहे थे। अब ये जो महीना है मतलब जून के महीने में ये जो सभी बातें हैं वो काफ़ी मायनों में नॉर्मल होने वाली है। वो किस प्रकार की होगी, आपका स्वास्थ्य मानसिक या फिर शारीरिक, आपका जो वैवाहिक जीवन है वो किस प्रकार से होगा, आर्थिक जो स्तर है वो किस प्रकार से होगा, उसी प्रकार आपकी जो रिलेशनशिप है या फिर आपका जो भी काम काज है वो किस प्रकार का होगा, सभी के बारे में डिटेल में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। सबसे पहले हम चर्चा करेंगे कि आपका जो स्वास्थ्य है मानसिक या फिर शारीरिक वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो स्वामी है मंगल, जो कि आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा था मई के महीने में, अब ये जो मंगल है दो तारीख के बाद आप ही के राशि में भ्रमण करेगा। उसी प्रकार आपके राशि का जो षष्ठेश है या फिर जो तृतीयेश है बुध, जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है, पंद्रह तारीख के बाद ये तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और तीस तारीख के बाद यह आपके चतुर्थ भाव में भ्रमण करेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस महीने में अगर तुलना करते हो मई के महीने में महीने से, तो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आप बहुत ज़्यादा एक्टिव रहोगे, जो काम करोगे वो सही साबित होते हुए भी नजर आएंगे, उसमें सक्सेस रेशियो है वो काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। उसी प्रकार जो गुरु का भ्रमण है वो आपके द्वितीय भाव में चल रहा है, इसी वजह से जो आ, मानसिक स्वास्थ्य है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा और जो भी काम इसके पहले भी आपने किया है करीबन मई के महीने में, उसके जो रिजल्ट्स है वो आपको इस महीने में मिलना बहुत ही अच्छा होगा। खूब काफ़ी अच्छी जो बातें है वो देखे देखी जाएगी। उसी प्रकार थोड़ा बहुत मतलब करीबन सोलह सत्रह तारीख के बाद का जो समय है उसमें आपका घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम जो कि डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड है, पंद्रह तारीख के बाद अगर आप हाथ में लेते हो तो वो काफ़ी इजीली पूरे होते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस महीने में शरीर स्वास्थ्य मानसिक या फिर जो शारीरिक है वो आपके लिए काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। सिर्फ आप बहुत देखिए आपकी जो राशि है वो काफ़ी ज़्यादा एक्टिव है और गोल ओरिएंटेशन काफ़ी ज़्यादा देखा जाता है। उसी प्रकार आपकी राशि में जो फिजिकल मेहनत है वो थोड़ी ज़्यादा देखी जाती है। तो कट्स, मोल्ड्स, जलना, कटना, इस प्रकार की छोटे मोटे शारीरिकता से संदर्भित जो भी बातें हैं उस पर थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है। छोटी मोटी बातें हो सकती है, लेकिन मोटे तौर पर देखा जाए तो कॉन्फिडेंस जो है, एनर्जी है, जो एक्टिवनेस है वो आपके इस महीने में काफ़ी अच्छे देखे जाएंगे।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे आर्थिक स्तर के बारे में। आपका जो आर्थिक स्तर है वो किस प्रकार का होगा। जैसे कि आपके राशि का जो धनेश है शुक्र, जो कि धन भाव में ही भ्रमण कर रहा है दिनांक तेरह तारीख के बाद, यह आपके द्वितीय भाव में भ्रमण करेगा। जो रवि आपका पंचमेश है, जो कि जो भी कि आपके धन भाव में ही भ्रमण कर रहा है पंद्रह तारीख के बाद, यह आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। आपके राशि का जो सप्तमेश है, आपके राशि का जो अष्टमेश है मंगल, जो कि आप ही के राशि में भ्रमण करने जा रहा है दो तारीख के बाद। इसी प्रकार जो शनि है वो आपके लाभ भाव में भ्रमण करेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो ये जो चारों स्थान है उसके जो अधिपति है, उसकी जो प्लेसमेंट है आपके राशि के लिए इस महीने में, मतलब जून महीने में, वो बहुत ही अच्छी देखी जा रही है। तो पैसे के मामले में, इनकम के मामले में बिल्कुल भी चिंता ना करें। जो भी आप काम करोगे उसके जो रिजल्ट्स है वो काफ़ी अच्छे मिलेंगे, उसके जो इनकम है वो काफ़ी अच्छे मिलेंगे। देखिए यहाँ पर आपके द्वितीय भाव में कई सारे ग्रह है, जैसे कि रवि है, शुक्र है, बुध है। खास करके जो रवि शुक्र है जो वो आपकी जो स्पेंडिंग है वो काफ़ी ज़्यादा कराएगा, तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। और आपकी जो राशि है स्पेंडिंग करते समय आगे पीछे ज़्यादा नहीं देखते, मतलब कोई भी बात अगर आपको पसंद आती है तो ये नहीं देखते कि वो जो चीज़ है वो आपको लाइफ टाइम के लिए पसंद आने वाली है या फिर उपयोग में लाने वाली है, तो खर्चे थोड़े आपके ज़्यादा होते हैं, उस पर थोड़ा सा ध्यान दीजिए। अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। तो कुल मिला के देखा जाए तो इस महीने में बिल्कुल भी चिंता ना करें, आपका आपकी जो इनकम है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। सिर्फ थोड़ा खर्चे के ऊपर ध्यान दीजिए। उसी प्रकार इस महीने में कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट भी होगी, तो जो भी आपका धन भाव है या फिर जो भी आपका आर्थिक मामले में अगर देखा जाए तो जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। उसी प्रकार घर का जो सुख है, घर के जो लोग हैं उनके साथ भी आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी, उसमें किसी भी प्रकार की दिक्कतों का सामना करना नहीं पड़ेगा। अब हम चर्चा करेंगे कि आपकी जो लव लाइफ है, रिलेशनशिप है, वो किस प्रकार की होगी। जैसे कि आपके राशि का जो पंचमेश है रवि, जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है, पंद्रह तारीख के बाद ये आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। तो कुल मिला के देखा जाए यदि आप किसी के रिलेशनशिप में है तो आप दोनों में जो हार्मनी है वो बहुत ही अच्छी देखी जाएगी। करीबन सोलह सत्रह तारीख के बाद के जो समय है उसमें हो सकता है कि जिनके भी आप रिलेशनशिप में है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उनके साथ आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलेंगे। जो मेष राशि की महिला गर्भवती है उनके लिए भी ये जो संपूर्ण महीना महीना है वो काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। सिर्फ आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में थोड़ा ध्यान देना आवश्यक है, क्योंकि जो मंगल है वो आप ही के राशि में भ्रमण करने वाला है, तो थोड़ा सा आपका आप बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाओगे तो थोड़ा अपने शरीर पर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। छोटी मोटी बातें हो सकती है, बस आपको इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। जो विद्यार्थी वर्ग है उनके लिए भी जो संपूर्ण महीना है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद हम चर्चा करेंगे विवाह सुख के मामले में जो विवाहित व्यक्ति है, मतलब मेष राशि के जो विवाहित व्यक्ति है, तो आपका जो सप्तमेश है, आपके लिए जो शुक्र है वो काफ़ी महत्वपूर्ण ग्रह कहलाता है, क्योंकि ये आपका धनेश भी है और सप्तमेश भी है। तो आपका जो सप्तमेश शुक्र जो है, जो कि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है, धन भाव में भ्रमण कर रहा है, दिनांक तेरह तारीख के बाद यह जो शुक्र है वो आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा। तो कुल मिला के देखा जाए तो आप में और आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें जो हारमोनी है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। छोटी मोटी बातों को लेकर आगे लगे तकरार हो सकती है, क्योंकि जो मंगल आप ही के राशि में बैठा है वह सप्तम दृष्टि से आपके सप्तम भाव को देख रहा है। तो छोटी मोटी बातें वैसे भी होती रहती है, लेकिन एक तो कंफर्म है कि पिछले महीने से, मतलब मई के महीने से अगर आप तुलना करते हो तो ये जो महीना है आप में आपका आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनमें जो हारमोनी है, उनमें जो प्यार है, जो अंडरस्टैंडिंग है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। इसके बाद हम चर्चा करेंगे करियर के मामले में। आपका जो कर्मेश है शनि, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, स्वयं की राशि में भ्रमण कर रहा है, और गुरु की जो दृष्टि है वो भी आपके दशम भाव पर आ रही है। तो आप जहाँ पर काम करते हो, नौकरी करते हो या फिर व्यवसाय करते हो, वहाँ पर के जो लोग होंगे उनके साथ आपकी जो इंटरेक्शन है वो काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। उसी प्रकार आपके काम के एप्रिसिएशन होते हुए भी नजर आएंगे। जो शहर सहकर्मी है उनके साथ भी जो मेल जोल है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। तो कुल मिला के देखा जाए या फिर मोटे तौर पर अगर देखा जाए तो इस महीने में आप काफ़ी ज़्यादा एक्टिव रहोगे, काफ़ी ज़्यादा हार्ड वर्किंग होगे, उसके रिजल्ट्स भी काफ़ी अच्छे आएंगे। उसी प्रकार आपको इनकम जो है वो भी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। तो ये जो संपूर्ण महीना है वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगा। अब हम चर्चा करेंगे ग्रह योगों के बारे में कि ग्रह योगों के जो परिणाम है वो किस प्रकार के होंगे। जैसे कि दिनांक चार तारीख को रवि और शुक्र की युति होने जा रही है आपके धन भाव में, और चार तारीख को ही बुध और गुरु की भी युति होने जा रही है। तो जो चार तारीख है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी। खास करके अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिलते हुए नजर आएंगे, कुछ अच्छी इन्वेस्टमेंट हो सकती है, बहुत ही अच्छे लाभ भी आपको मिल सकते हैं। उसी प्रकार इन दिनों में थोड़ा घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। उसी प्रकार दिनांक नौ तारीख को रवि और शनि का केंद्र योग होने जा रहा है। अब ये जो योग है थोड़ा महत्वपूर्ण है। शनि जो आप, जो कि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है और जो रवि आपके द्वितीय भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। अब यहाँ पर पैसे से रिलेटेड या फिर जो भी आपका आर्थिक स्तर है उससे रिलेटेड किसी भी प्रकार के निर्णय लेते समय आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा। खास करके आपके जो खर्चे हैं या फिर जो इन्वेस्टमेंट है उस पर थोड़ा ध्यान देना होगा। उसी प्रकार आपके जो आ, आ, मित्र वर्ग होंगे जो कि आपके उम्र से थोड़े बड़े हैं, उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। इसी के ऊपर थोड़ा सा ध्यान देना आवश्यक है। यह जो तारीख है वो करीबन नौ तारीख है, तो थोड़ा सा ध्यान दीजिए। उसी प्रकार दिनांक चौदह तारीख को रवि और बुध की युति होने जा रही है आपके द्वितीय भाव में। अब ये जो युति है थोड़ी महत्वपूर्ण साबित होगी, खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छे तरीके से कट सकता है। उसी प्रकार अगर आप नई रिलेशनशिप में जाना चाहते हो तो भी ये जो समय है वो आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
उसी प्रकार दिनांक सत्रह तारीख को बुध और शुक्र की युति आपके तृतीय भाव में होने जा रही है। उसी प्रकार बुध शुक्र के साथ जो नेपच्यून आपके व्यय भाव में है उसका केंद्र योग होने जा रहा है। बुध शुक्र की जो युति है वो बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायी साबित होगी, खास करके आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। देखिए यहाँ पर जो भी आ, आ, मतलब डॉक्यूमेंटेशन से रिलेटेड किसी को कोई कमिटमेंट प्रोमिसेस वाली बात है, उस पर निर्णय लेते समय आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा, आपके जो निर्णय है वो चूक सकता है। तो करीबन ये जो सत्रह तारीख का जो दिन है या फिर सत्रह तारीख के आसपास के जो दिन है, आपको थोड़ा सा चौकन्ना रहना होगा, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। जैसे मैंने कहा वैवाहिक जोड़ीदार उनके साथ भी, लेकिन जो डॉक्यूमेंट से रिलेटेड जो काम है उस पर थोड़ा सा आपको चौकन्ना रहना होगा। इसी प्रकार दिनांक बीस तारीख को रवि और शनि के रवि और नेपच्यून का केंद्र योग होने जा रहा है। रवि जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण करेगा और जो नेपच्यून आपके व्यय भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का केंद्र योग होने जा रहा है। थोड़ा सा खुद के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। उसी प्रकार खास करके जो गर्भवती महिला है उन्होंने भी इस समय मतलब ये दो तीन दिनों में थोड़ा सा खुद पर ध्यान देना आवश्यक होगा होगा। किसी भी प्रकार के डॉक्यूमेंट से रिलेटेड कोई भी काम नहीं करना। उसी प्रकार अगर आप शेयर मार्केट में ट्रेड करते हो तो बड़े ट्रेड कॉन्फिडेंस में आके नहीं करना, आपकी जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। इसी प्रकार दिनांक छब्बीस तारीख को बुध और शनि का त्रिकोण योग होने जा रहा है। बुध जो कि आपके तृतीय भाव में भ्रमण कर रहा है और जो शनि आपके लाभ भाव में भ्रमण कर रहा है, दोनों का त्रिकोण योग होने जा रहा है। बहुत ही अच्छा शुभ फलदायी यह योग है। खास करके जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है, उससे रिलेटेड कहीं को, कोई महत्वपूर्ण काम आपके लिए हो सकता है। आपके जो मित्र परिवार है उनसे आपको काफ़ी अच्छी मदद मिल सकती है। कुछ अच्छे लाभ जो कि काफ़ी दिनों से नहीं हो रहे थे आपके लिए, वो भी इन दिनों में होने की संभावना काफ़ी अच्छी बन रही है। तो बुध शनि का जो त्रिकोण योग आपके तृतीय या फिर लाभ भाव में होने जा रहा है वह आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसी प्रकार दिनांक छह तारीख को अमावस होने जा रही है आपके द्वितीय भाव में। देखिए अमावस पूर्णिमा, जैसे कि जो पूर्णिमा है वो बाईस तारीख को है और जो अमावस है वो छह तारीख को है। अमावस और पूर्णिमा के दिन रविचंद्र का जो आकर्षण होता है पृथ्वी के प्रति वो काफ़ी ज़्यादा पाया जाता है। इस वजह से आ, हम थोड़ा ज़्यादा भावनातीत होते हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं और इसके चलते कई दफ़ा गलत निर्णय लेने की संभावना थोड़ी सी ज़्यादा बनती है। तो अमावस और पूर्णिमा के दिन मतलब इस महीने के छः और बाईस तारीख के दिन किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय नहीं लेना नहीं लेना। जो अमावस आपके द्वितीय भाव में होने जा रही है छः तारीख को, तो करीबन पाँच, छः और सात इन तीन दिनों में आर्थिक स्तर के बारे में या फिर पैसे के मामले में किसी भी प्रकार के बड़े ट्रेड, बड़े जो बातें हैं वो बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि आप इसमें फंस सकते हैं, आपकी जो अंदाज है वो चूक सकते हैं। तो दोस्तों ये था मेष राशि का जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसा लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करना। धन्यवाद।